नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है योगेश और Biology with Yogesh में आपका स्वागत है। चलिए ncert में जो Biology में HUMAN PHYSIOLOGY जो चैप्टर है उसमें हम blood वाला जो body fluid and circulatory system वाला जो चैप्टर है उसमें हम blood को समझेंगे कि blood क्या चीज़ है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि यहाँ हमें पता है कि blood जो है एक तरल पदार्थ है। जैसा कि अगर हम डेफिनेशन की तरफ जाएं तो डेफिनेशन में बोला जाता है कि blood is a fluid connective tissue, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, जो कि blood है वो एक फ्लूइड है यानी कि तरल है, और जो कि कनेक्टिव टिश्यू यानी कि टिश्यू मीन्स क्या होता है, कई सारी सेल आपस में मिलकर टिश्यू बनाती हैं, यानी कि बहुत सारी सेल्स आपस में मिलके संयोजी यानी आपस में मिलके एक फ्लूइड यानी एक तरल पदार्थ का निर्माण कर रही हैं। इसी को हम क्या कहेंगे, blood कहेंगे। ठीक है, और जैसा कि हमने यहाँ पे एक चार्ट के जरिए बड़े ही सिंप्लीफाइड तरीके से ये बताने की कोशिश की है कि जो blood है या blood का जो कंपोनेंट है वो किन-किन चीज़ों से मिलके बना हुआ है, वो यहाँ चार्ट के जरिए बताया गया है। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, जो पहला डिवीज़न है उसको मैंने बोला है PLASMA। तो जो भी blood में तरल पदार्थ है यानी जो लिक्विड पोर्शन है उसको हम कहते हैं PLASMA, जो कि WHOLE BLOOD का 55% रेशियो होता है। इसी को हम मैट्रिक्स भी कहते हैं, इसी को हम फ्लूइड भी कह सकते हैं क्योंकि ये तरल पदार्थ है। और इसी का दूसरा पोर्शन यानी दूसरा पार्ट है क्या, उसी blood में, जिसको हम कहेंगे फॉर्म्ड एलिमेंट या ब्लड सेल्स या ब्लड कार्पसल्स, या इसी को सेमी सॉलिड पोर्शन भी बोल सकते हैं। इसी को अगर दूसरे एग्जाम्पल से आपको सिंपल तरीके से समझाया जाए तो आप कुछ इस तरीके से समझिए कि घर में एक बाल्टी लीजिए और बा-, उस बाल्टी में पानी डालिए, पानी डालने के बाद आलू की चिप्स काट के डालिए और भिंडी की चिप्स काट के डाल दीजिए और केले की चिप्स काट के डाल दीजिए, जो भी है आप उसकी चिप्स काट के उसमें मिक्स कर दीजिए। अब जो होल जो कंपोनेंट या होल जो लिक्विड तैयार हुआ है उसी को हम कहते हैं blood. यानी कि उसमें जो पानी डाला वो है तरल पदार्थ यानी PLASMA, और जो उसमें कई सारे चिप्स की तरह जो हमने कहा चिप्स बना के डाल दी उनको कहेंगे क्या, सेल्स या ब्लड सेल्स या फॉर्म्ड एलिमेंट। ठीक है, अब आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए उसमें जो PLASMA यानी कि जो पानी डाला था उस बाल्टी में, यानी कि जो blood था उस blood में जो PLASMA वाला पोर्शन उसमें क्या-क्या चीज़ें घुली हुई होती हैं, डिसॉल्व होती हैं, वो हम सारी चीज़ों को देखेंगे। तो उस 55% में तकरीबन ऑब्वियस सी बात है PLASMA है यानी कि लिक्विड पोर्शन है, उसमें कितना 92% यानी मेजोरिटी पोर्शन क्या होगा, वाटर यानी पानी मिलेगा। ठीक है, तो ये होगा 92%। इस 55% का होता है 92%। लेकिन अगर पूरे होल बॉडी का पूछे तो बॉडी का होल अगर पूछे तो बताना है 70 टू 80% होता है कौन, वाटर का और अगर ब्लड के अंदर, PLASMA के भी अंदर वाटर का कंटेंट पूछे तो होता है कितना, 92%। ठीक है, और इसी PLASMA में क्या होता है, कुछ प्रोटीन्स घुली हुई होती हैं, और ये प्रोटीन्स कई प्रकार की होती हैं, यानी बहुत सारी प्रोटीन इसमें घुली हुई होती हैं। तो चलिए प्रोटीन्स देख लेते हैं कौन-कौन सी प्रोटीन देखने को मिलेंगी। एल्बुमिन प्रोटीन मिलेगी जिसका परसेंटेज है 4%, दूसरा है ग्लोबुलिन प्रोटीन जो कि 2% है, और 1% देखने को मिलता है फाइब्रिनोजिन प्रोटीन। ठीक है, और भी बहुत सारी थ्रोम्बिन करके भी प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन ये मेजॉरिटी ऑफ प्रोटीन्स हैं जो कि हमें यहाँ पे पढ़ना है। तो अब इनके कुछ स्पेसिफिक रोल या इसके कुछ स्पेसिफिक फंक्शन होंगे, उनको भी हम पढ़ लेते हैं। तो चलिए, जैसा कि देखो एल्बुमिन प्रोटीन जो है वो हमारे ब्लड में ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने में हेल्प करेगी। तो जो एल्बुमिन प्रोटीन है, अभी आगे चल के जो एक्सक्रेटरी जो सिस्टम है उसमें जो किडनी होती है, किडनी के अंदर जो नेफ्रॉन होते हैं, उसी नेफ्रॉन में जब फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है उसमें यही एल्बुमिन प्रोटीन एक ऑस्मोटिक प्रेशर जनरेट करने का काम करती है। ठीक है, तो इसका काम हो गया ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करके रखना। अब बात करते हैं ग्लोबुलिन प्रोटीन। ग्लोबुलिन प्रोटीन जो है वो एक तरह की कैरियर प्रोटीन है। कैरियर प्रोटीन मीन्स ले जाने और लाने वाली प्रोटीन। जैसे कि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन जिसमें जो ग्लोबिन प्रोटीन है वो इसी ग्लोबुलिन प्रोटीन से बनी हुई होती है, जिसमें कि क्या होता है, जैसा कि आपको पता है प्रोटीन कई सारे अमाइनो एसिड से मिलके बने होते हैं और कई सारे अमाइनो एसिड मिलके अल्फा चेन या बीटा चेन या गामा चेन का निर्माण करते हैं या फॉर्मेशन करते हैं। तो जैसा कि ये ग्लोबुलिन प्रोटीन है, इसमें क्या-क्या मिलेगा, अल्फा चेन मिलेगी, बीटा चेन मिलेगी और किसी-किसी में गामा चेन भी देखने को मिलेगी। तो इसमें से जो अल्फा चेन और बीटा चेन होती हैं वो क्या काम करती हैं, गैसियस एक्सचेंज यानी कि गैसियस ट्रांसपोर्टेशन, यानी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करने का काम करेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया हीमोग्लोबिन। ठीक है, हीमोग्लोबिन में दो अल्फा चेन होती हैं और दो अल्फा चेन होती हैं और दो बीटा चेन पाई जाती हैं। किसमें, हीमोग्लोबिन में। जबकि गामा जो चेन है यानी जो गामा ग्लोबुलिन प्रोटीन है ये इम्यूनिटी में हमें देखने को मिलेगी, यानी कि गामा जो चेन है ये इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन में देखने को मिलती है। यानी कि आप इतना समझिए, जितने भी एंटी, एंटीबॉडी होती हैं उनमें गामा चेन देखने को मिलेगी। तो ये हुआ ग्लोबुलिन प्रोटीन का फंक्शन या रोल। अब इसके बाद हम बात करें फाइब्रिनोजिन प्रोटीन। फाइब्रिनोजिन प्रोटीन जो होता है वो क्लॉटिंग के लिए या क्लॉटिंग में हेल्प करता है। जैसे कि आपको अगर कहीं गिर गए, चोट लग गई, थोड़ी देर तक वहाँ से ब्लड बहेगा और थोड़ी देर बाद वहाँ पे आप देखते होंगे कि जहाँ चोट लगी है वहाँ जाल बन जाएगा या एक नेट बन जाएगा या एक पपड़ी सी जम जाती है। वो जो पपड़ी सी जमी हुई है वहाँ पे जो क्लॉटिंग हुआ है यानी कि जो जमाव हुआ है वो किसकी वजह से या किसने हेल्प किया हुआ है जमने के लिए, वो है फाइब्रिनोजिन। लेकिन इसी के साथ आपको एक बात और याद रखना है कि जमने के लिए यानी क्लॉटिंग के लिए सिर्फ एक ही चीज़ रिस्पॉन्सिबल नहीं है, पूरे ब्लड में कई सारे फैक्टर होंगे जो कि क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। जैसा कि उनमें से एक होता है फाइब्रिनोजिन जो कि क्लॉटिंग के लिए या क्लॉटिंग में हेल्प करने का काम करता है। ठीक है, अभी आगे चल के हमें और पढ़ना है जिसमें जैसे कि प्लेटलेट है, ये भी क्लॉटिंग करने में हेल्प करता है, और कुछ क्लॉटिंग फैक्टर भी होते हैं जो कि क्लॉट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है, उनमें से ये एक है जो कि हेल्प कर रहा है क्लॉटिंग के लिए। तो ये हो गई PLASMA की बात। PLASMA में अच्छा अदर पोर्शन भी रह गया है। अदर पार्ट की अगर बात करें हैं जो एक परसेंट है उसमें कई सारी चीज़ें जो कि माइक्रो एलिमेंट में देखने को मिलेंगी, जैसे कि क्लॉटिंग फैक्टर। जैसे मैंने आपको बताया कि ब्लड में तकरीबन तेरह क्लॉटिंग फैक्टर पाए जाते हैं और तेरह क्लॉटिंग फैक्टर अलग-अलग क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं ब्लड को क्लॉट करने के लिए। हार्मोन्स मिलेंगे, एंजाइम्स मिलेंगे, नाइट्रोजनस बेस्ड प्रोडक्ट मिलेंगे, गैसियस गैसेस मिलेंगी और आयंस मिलेंगे, इलेक्ट्रोलाइट मिलेंगे, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब के सब कहाँ मिलेंगे? इसी PLASMA में घुले हुए मिलेंगे। और न्यूट्रिएंट भी यहीं मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है, जो ब्लड होता है, ब्लड में जो PLASMA है उसी में न्यूट्रिएंट यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और मिनरल्स सब के सब इसी ब्लड, ब्लड के द्वारा ही ट्रांसपोर्ट करके टिश्यू को या सेल को पहुंचाने का काम करते हैं। ठीक है, ये सारा पोर्शन हो गया PLASMA वाला। अब हम बात करेंगे दूसरा पोर्शन जिसमें सारी की सारी ब्लड सेल्स या सारी के सारे ब्लड कार्पसल्स या फॉर्म्ड एलिमेंट आते हैं। तो इसमें हम सेल्स देखेंगे, एक RBC, एक WBC और एक प्लेटलेट। RBC का जो परसेंटेज है इसी फॉर्म्ड एलिमेंट में वो सबसे ज़्यादा है, यानी मेजॉरिटी ऑफ परसेंटेज RBC का यहाँ ज़्यादा है। जिस तरीके से हमने देखा था PLASMA में 92% पोर्शन, मेजॉरिटी पोर्शन किसका था? वाटर का था। वही अगर फॉर्म्ड एलिमेंट में बात करें तो वहाँ RBC का परसेंटेज सबसे ज़्यादा है। ठीक है, अब RBC के बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। RBC का जो शेप होता है वो कॉनकेव शेप होता है। कॉनकेव मीन्स ये देखिए अंदर से, ये अंदर थोड़ी सी धसी हुई होती है और कैसी होती है? गोल होती है, तस्तरी नुमा, बीच में कैसी होगी? धसी हुई, इस तरीके से, जैसे आप ये देख पा रहे होंगे, अब ज़्यादा समझ में आ रहा होगा। तो RBC का जो शेप है वो कैसा है? कॉनकेव शेप है। और इसको दूसरे टर्म में एक नाम से और बुलाया जाता है जिसको कहते हैं एरिथ्रोसाइट। अब RBC के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। RBC जो है, RBC के अंदर हीमोग्लोबिन, कई सारे हीमोग्लोबिन पाए जाते हैं। RBC जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है, रेड ब्लड सेल्स यानी कि लाल रुधिर कणिकाएं। तो RBC में या उस RBC का जो कलर है वो किसकी वजह से है? वो है हीमोग्लोबिन की वजह से। और हीमोग्लोबिन के अंदर जो हीम है या उसमें जो पिगमेंट है जिसको हम पोरफायरिन के नाम से जानते हैं, उसी पोरफायरिन पिगमेंट की वजह से हीमोग्लोबिन या RBC कैसी होती है? रेड होती है या लाल होती है। तो चाहे कहो हीमोग्लोबिन की वजह से लाल है, चाहे हीमोग्लोबिन के अंदर जो पिगमेंट है पोरफायरिन, चाहे उसकी वजह से कहो, ठीक है। तो RBC को अगर हम देखें तो उसमें ना तो कोई एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ना ही कोई माइटोकॉन्ड्रिया हो, ना ही कोई न्यूक्लियस है। ये बात आपको जरूर याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि RBC में कोई भी न्यूक्लियस नहीं होता। लेकिन आपको ये बात भी याद रखना है कि जब RBC बन रही होती है, यानी कि ड्यूरिंग द प्रोसेस, जब RBC मैच्योर हो रही होती है उसके पहले तो उसमें न्यूक्लियस पाया जाता है, लेकिन जब वो मैच्योर होके मैच्योर्ड RBC बन जाती है तब उसमें से न्यूक्लियस गायब हो जाता है। इसके पीछे का लॉजिक सिर्फ इतना सा है कि RBC का काम है ऑक्सीजन को लोड करके ट्रांसपोर्ट करने का। इसी वजह से RBC जो होती है वो अपने न्यूक्लियस को मैच्योर्ड होते होते उसको छोड़ देती है, यानी उसमें न्यूक्लियस हटा देती है, जिससे कि क्या हो, मैक्सिमम ऑक्सीजन का लोड हो सके। ठीक है, अगला पोर्शन यहाँ हम देखेंगे WBC। इसका जो परसेंटेज है 0.1% है इस फॉर्म्ड एलिमेंट का। तो WBC जैसे कि आपको पता है वाइट ब्लड सेल्स, सफ़ेद रुधिर कणिकाएं। WBC का जितना भी काम बॉडी में इम्यूनिटी प्रोवाइड कराने का है, यानी कि जितना भी प्रतिरोधक क्षमता हमें मिलती है वो इसी WBC सेल्स से ही या इन्हीं WBC सेल्स से ही मिलती है। इनका दूसरा नाम है ल्यूकोसाइट। तो इतनी सी बात आपको ये जानना है कि जो WBC है वो हमारे शरीर में इम्यूनिटी प्रोवाइड कराने का काम कर रही है, यानी जो भी इम्यून सिस्टम है वो WBC से रिलेटेड है। तो चलिए WBC अगर हम देखें तो कई सारी WBC सेल के टाइप्स देखने को मिलते हैं। तो बहुत सारे टाइप हैं WBC के, जिसमें हमने क्या किया हुआ है कि कुछ सेल ऐसी थी जिनमें छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स देखने को मिल रहे थे, इस तरीके से, यानी कुछ कणिकाएं देखने को मिल रही थी। तो हमने उन सेल को क्या कह दिया या उनको एक कैटेगरी में डिवाइड कर दिया जिसको हमने कहा ग्रेन्युलोसाइट, यानी ग्रेन्यूल्स हैं, साइट यानी कि सेल, यानी सेल के अंदर ग्रेन्यूल्स हैं तो ग्रेन्युलोसाइट। और एक कैटेगरी डिवाइड कर दी जिसमें कोई भी ग्रेन्यूल्स नहीं थे, यानी कि एब्सेंट थे। ग्रेन्यूल्स क्या थे? एब्सेंट थे, कोई ग्रेन्यूल्स नहीं था।
तो इसको कहा हमने एग्रेन्युलोसाइट। ठीक है, अब इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। ग्रेन्युलोसाइट में कौन-कौन सी सेल है। तो जो सेल्स हमें जिनमें ग्रेन्यूल्स जैसे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे थे, उसमें अगर हम देखें तो एक है न्यूट्रोफिल्स, एक है बेसोफिल और एक है इओसिनोफिल। इन सब के भी फंक्शन देख लेते हैं। Majority portion of WBC of granulocyte कौन होता है? न्यूट्रोफिल, जिसका परसेंटेज है 65%। और न्यूट्रोफिल्स का काम है फैगोसिटिक एक्टिविटी शो करना। अब ये फैगोसिटिक एक्टिविटी क्या है? फैगोसिटिक को हिंदी में कहते हैं भक्षण, यानी कि ये जो न्यूट्रोफिल सेल है ये एक तरह की भक्षण कोशिका है, यानी कि जब भी कभी फॉरेन इन्फेक्शियस एजेंट या कोई वायरस या कोई बैक्टीरिया जैसे ही आपके शरीर में एंटर करेगा और ये न्यूट्रोफिल्स यानी कि WBC का एक टाइप न्यूट्रोफिल्स क्या काम करेगा, इसको इंगल्फ कर लेगा, यानी कि इसको क्या कर लेगा, खा लेगा, और खा के इसको क्या कर देगा, ख़त्म कर देगा। इसी को क्या कहा जाता है, फैगोसिटिक एक्टिविटी। यानी न्यूट्रोफिल्स बहुत अच्छी सेल है जो कि हमें क्या कर रही है, इम्यूनिटी प्रोवाइड करा रही है, यानी बैक्टीरिया वायरस को मारने का काम कर रही है। और अगर इसका स्ट्रक्चर देखें तो वो कैसा होता है, पॉलीन्यूक्लियस होता है, क्योंकि इसके अंदर कई सारे न्यूक्लियस जैसे या लोब कई सारे दिखाई देते हैं। तो ये कैसा है, पॉलीन्यूक्लियस स्ट्रक्चर है इसका। अब देखते हैं बेसोफिल। बेसोफिल जो है इसमें कोई भी नॉन फैगोसिटिक एक्टिविटी नहीं पाई जाती, और इसमें अगर हम देखें जो न्यूक्लियस होते हैं वो बाइलोब होते हैं। बाइलोब का मतलब दो लोब, यहाँ पे देखो ये दो लोब दिखाई दे रहे हैं, ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये बेसोफिल का स्ट्रक्चर है, इसका परसेंटेज वन परसेंट है। इओसिनोफिल्स, इओसिनोफिल्स जो भी जो सेल हैं, ये सारी की सारी जो सेल्स हैं ये एलर्जिक रिएक्शन में हेल्प करेंगी, या फिर ऐसा कहें जब भी कोई इन्फेक्शियस एजेंट या कोई एलर्जिक रिएजेंट एंटर करता है तो उस वक्त एलर्जिक रिएक्शन शो होती है। जैसे कि किसी बर्न ने काट लिया तो उस जगह पे क्या होगा, एलर्जी होगी, खुजली होगी, इन्फ्लामेशन होगी, रेडनेस होगी और वहाँ पर रैशेज होंगे। वो किसकी वजह से होते हैं? उस टाइम पे क्या होता है, आपका इम्यून सिस्टम जनरेट होता है, यानी कि इम्यून सिस्टम में जो इओसिनोफिल्स जो सेल होती हैं वो वहाँ जाके वहाँ देखती हैं कि क्या प्रॉब्लम है और उनको ख़त्म करने का काम करती हैं। जैसा कि आपको पता है ये इओसिनोफिल्स का जो नंबर है, अगर आप एक CBC टेस्ट होता है कंप्लीट ब्लड काउंट, उसमें अगर आप देखेंगे इओसिनोफिल्स किसी का हाई है, इसका मतलब क्या हुआ कि उस कैंडिडेट में या उस व्यक्ति में इओसिनोफिल्स की नंबरिंग ज़्यादा है, यानी कि उसको अंदर कहीं ना कहीं कोई इन्फेक्शन है या कहीं ना कहीं कोई एलर्जी है।
ठीक है, तो ये एलर्जिक रिएक्शन में ज़्यादा नंबर इनका देखने को मिलेगा। जैसे कि एक बीमारी है या एक डिजीज़ है जिसको कहते हैं इओसिनोफिलिया, या दूसरे शब्दों में कह देते हैं सिनोफिलिया। उसमें क्या होता है, वैसे कैंडिडेट को बहुत जल्दी एलर्जी हो जाती है किसी भी चीज़ से, या एलर्जी बनी रहती है, या कई दिनों तक उसको देखने को मिलेगा कि कई दिनों तक उसको जुकाम बना हुआ है। क्यों? क्योंकि उसको ये डिजीज़ ही है इओसिनोफिलिया, क्योंकि उसकी जो इओसिनोफिल्स हैं वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रही हैं। अब इसमें अगर हम देखें तो इसका जो न्यूक्लियस यानी स्ट्रक्चर, इसमें बाइलोब देखने को मिलता है। तो तीनों में जो दो हैं बेसोफिल और इओसिनोफिल्स, दोनों में बाइलोब न्यूक्लियस देखने को मिलता है। तो ये हो गई ग्रेन्युलोसाइट की बातें। अब बात करते हैं इसके दूसरे पार्ट का, जिसको कहते हैं एग्रेन्युलोसाइट, जिसमें कोई भी ग्रेन्यूल्स नहीं है। इसमें दो पोर्शन आते हैं जिसको कहते हैं, एक सेल होती है जिसको कहते हैं लिम्फोसाइट और एक सेल होती है जिसको कहते हैं मोनोसाइट। लिम्फोसाइट कई टाइप, दो टाइप की हैं, सॉरी, बी लिम्फोसाइट और T lymphocyte. T lymphocyte thymus में मेच्योर होती है और जो बी लिम्फोसाइट होती हैं यही वो बी लिम्फोसाइट सेल हैं जो कि एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करती हैं। ये इम्यूनिटी वाला पोर्शन है, जब हम इम्यून वाला चैप्टर पढ़ेंगे, इम्यून सिस्टम वाला, तब इसको डिटेल में वहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ आपको सिर्फ इतना ही जानना है बी लिम्फोसाइट क्या कर रही है, एंटीबॉडी का प्रोडक्शन। नेक्स्ट सेल है मोनोसाइट। मोनोसाइट जो है वो एक तरह की मैक्रोफाजेस सेल है, यानी कि मैक्रोफाजेस, इसको आप इतना ही समझिए, ये कोई सेल है जिसको मोनोसाइट कह रहे हैं। कोई वायरस या बैक्टीरिया आया, इसको क्या किया इसने, खा लिया, और खाने के बाद इस सेल के अंदर होती है लाइसोसोम, और लाइसोसोम के अंदर जो पीएच होता है वो कैसा होता है आपको पता है, दो से तीन, यानी कि हाईली एसिडिक। यहाँ का जो एनवायरनमेंट होगा वो कैसा होगा, हाईली एसिडिक। और ये बैक्टीरिया जैसे इसने खाया और इसने भेज, इसको भेज देता है लाइसोसोम में, और लाइसोसोम में जैसे ही गया और उस बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, मौत। तो मोनोसाइट क्या कर रहा है, मैक्रोफाजेस एक्टिविटी रखता है, यानी कि ये भी क्या करेगा, इन्फेक्शियस एजेंट या बैक्टीरिया वायरस को क्या करेगा, खा के ख़त्म कर देगा। तो ये हुई WBC की बात। अब हम जो इसमें रह गया है उसमें हम बात कर लेते हैं जो कि लास्ट है, प्लेटलेट। प्लेटलेट इसका दूसरा नाम है या दूसरे टर्म कहें जिसको, तो थ्रोम्बोसाइट। इसका परसेंटेज 0.7% होता है। और जो प्लेटलेट्स हैं ये बॉडी के क्लॉटिंग, यानी कि बॉडी में जो क्लॉटिंग सिस्टम है उसको बनाए रखने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, तो जो प्लेटलेट है वो भी क्या कर रहा है, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये सारा का सारा जो ब्लड का चैप्टर है इसको हम एक और चार्ट के जरिए या एक और डायग्राम के ज़रिए हम इसको फिर से समराइज़ करेंगे या उसको रिकॉल करेंगे। तो यहाँ देखिए, ये एक सिंपल डायग्राम है। ये एक ह्यूमन है, ह्यूमन से blood निकाला, blood निकालने के बाद इसको सेंट्रीफ्यूज़ किया। सेंट्रीफ्यूज़ कुछ नहीं होता है, इसको एक मशीन में रख देते हैं और उसको ऐसे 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 गोल गोल घुमाया जाता है, जिससे कि क्या हो, जो हैवी यानी कि जिसकी डेंसिटी ज़्यादा हो या जिस मॉलिकुलर का, जिस मॉलिक्यूल्स का हैवी वेट हो, वो कहाँ बैठ जाएगा, नीचे, और जो तरल यानी कि लिक्विड जो हल्का पोर्शन है वो कहाँ जाएगा, ऊपर। तो यहाँ देख रहे हैं आप, इतना पोर्शन जो है वो PLASMA है। जैसा कि चार्ट आप देखा था, आपने चार्ट में बताया था जो लिक्विड पोर्शन है वो PLASMA है, और उसी PLASMA में क्या क्या था, प्रोटीन था, उसी PLASMA में क्या था, वाटर था, उसी PLASMA में क्या था, अदर सब्सटेंस थे, आयंस थे, न्यूट्रिएंट थे, वेस्टेज प्रोडक्ट थे। ये PLASMA वाला पोर्शन हो गया इतना, ठीक है। और अगला जो पोर्शन हम देखें वो बाची गया जो पोर्शन, उसको हम क्या कहेंगे, फॉर्म्ड एलिमेंट, यानी जितनी भी सेल्स होंगी वो सब यहीं देखने को मिलेंगी। जैसा कि आप यहाँ देखिए, ये देखो सबसे ऊपर, यानी कि ये जो थोड़ी हल्की होगी वो कहाँ होगी, ऊपर की तरफ होगी, जिसको हम क्या कहेंगे, प्लेटलेट कहेंगे। और इसके बाद इसका जो डेंसिटी है वो थोड़ी कम होगी, उसको कहेंगे ल्यूकोसाइट। इसके बाद हैवी डेंसिटी वाली जो सेल्स होगी उसको हम कहते हैं RBC. ये सबसे हैवी होती है इसलिए सबसे नीचे देखने को मिलती है। और ल्यूकोसाइट या WBC सेल जो होंगी उनमें कई सारी हैं, ये अभी हमने आपको बताया granulocyte, agranulocyte, neutrophils, lymphocyte, monocyte, eosinophils और बेसोफिल। तो ये सारा का सारा चैप्टर फिनिश हुआ। और ncert में आप जितनी भी जो सारे चार्ट मैंने बनाया है, ncert में आप सारी चीज़ें लाइन बाई लाइन आपको लिखी हुई और देखने को मिलेंगी। तो इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं ये इस आ, कि लेक्चर में आप और भी आगे लेक्चर चाहते हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।